नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में Science का प्रैक्टिस सेट पेपर है। 2019 में होने वाले सभी एग्जाम्स में Science के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। आपने तैयारी बहुत अच्छी करके रखी हुई है तो अपना एक क्विक प्रैक्टिस सेट दीजिए जिससे आपको ये पता चले कि आपकी तैयारी के अकॉर्डिंग आपसे अगर क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप उनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। आपकी सुविधा के लिए बता दूं मैं, इसमें 30 क्वेश्चन मिलेंगे और एक सरप्राइज क्वेश्चन मिलेगा। सभी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको थोड़ा सा समय दिया जाएगा। ये सारे question SSC, railway, state level exam और सेंट्रल के जो भी एग्जाम होते हैं जिनमें Science के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप इस प्रैक्टिस सेट पेपर के थ्रू अपनी तैयारी उन एग्जाम्स की कर सकते हैं। और मैं तो ये भी सजेस्ट करूंगा, इससे पहले जो हम प्रैक्टिस सेट पेपर बना चुके हैं, 120 प्रैक्टिस सेट पेपर बन चुके हैं, उनको भी सॉल्व कर लीजिएगा। काउंटिंग कम है लेकिन नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस जो हैं बहुत ज़्यादा हैं। 120 प्रैक्टिस सेट पेपर में हर क्वेश्चन में, हर प्रैक्टिस सेट पेपर में 30 क्वेश्चन है, तो आपका बहुत ही ज़्यादा कलेक्शन हो जाएगा। तो कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे ना बने अगर आप इन सभी क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे रोज़ ये प्रैक्टिस सेट पेपर जब भी अपलोड हो तो आप सबसे पहले इसको सॉल्व कर पाएँ। साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा। हमारे चैनल पर पर डे दो प्रैक्टिस सेट पेपर अपलोड होते हैं, एक जनरल अवेयरनेस का और एक Science का। तो आप रोज अपना टेस्ट देकर अपने आप को और भी ज़्यादा और भी ज़्यादा आप अपने आप को कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर, देखिए क्या पूछा गया है, नासा के किससे संबंधित मिशन का नाम जूनो है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो नासा का ऑप्शन नंबर सी, बृहस्पति से संबंधित मिशन का नाम जूनो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं, किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए क्लोरीन गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। अंतरिक्ष एवं संबंधित विज्ञानों में अनुसंधान के लिए प्रमुख राष्ट्रीय केंद्र, जिसे भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला कहते हैं, इन चार ऑप्शन में से कहां स्थित है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर ए अहमदाबाद में स्थित है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। वातावरण में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा को किसके प्रयोग से कम किया जा सकता है, बताइए।
चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो वातावरण में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा को कम सल्फर वाले ईंधन के प्रयोग करके कम किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। आलेख, पाठ, ध्वनि, वीडियो तथा संजीवन के संयोजन में सूचना को क्या कहा जाता है, बताइए। तो इसे कहते हैं बहुमीडिया, जिसको आप बोलते हैं मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया में ध्वनि, साउंड भी होता है, वीडियो भी होती है, आप उसमें मैसेजेस भी कर सकते हैं, आप उसमें मूवीज़ भी देख सकते हैं। तो इन सब के कलेक्ट करने के जो डिवाइस होती है वो मल्टीमीडिया डिवाइस होती है, जिसको बोलते हैं हिंदी में बहुमीडिया। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। बड़े नगरों में वायु प्रदूषक को मुख्य कारण क्या है, बताइए। जो बड़े नगर होते हैं उनमें वायु प्रदूषण जो होता है उसका मुख्य कारण क्या है, बताइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देखते हैं। तो बड़े नगर जो होते हैं उनमें वायु प्रदूषण का मुख्य कारण निलंबित कण होते हैं। निलंबित कण मतलब होता है वायुमंडल में प्रदूषण के कारण, चाहे वो मोटर गाड़ियों का धुआं हो या यातायात से संबंधित धूल के उड़ने के कारण जो कण वायुमंडल में फैल जाते हैं, बड़े नगरों में वायु प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। 2003 में छोड़े गए भारत के मौसम अनुसंधान उपग्रह, जिसको मैटसेट के नाम से जाना जाता है, उसको क्या नाम दिया गया है, बताइए। राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो 2003 में छोड़े गए भारत के मौसम अनुसंधान उपग्रह, जिसको मैटसेट कहते हैं, उसका नाम है कल्पना वन। एस्ट्रोनॉट कल्पना जी के नाम पर इसका नाम रखा गया है कल्पना वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। पायराइट अयस्क को जलाने से क्या मिलता है, बताइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देखते हैं। तो पायराइट अयस्क को जलाने से option number B sulphur dioxide gas निकलती है। पायराइट को मूर्खों का सोना भी कहते हैं क्योंकि ये देखने में सोने जैसा होता है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि कौन है जो जिसको मूर्खों का सोना कहते हैं, किसके लिए मूर्खों का सोना कहते हैं, तो पायराइट को मूर्खों का सोना कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। उड़ान अभिलेखी का तकनीकी नाम क्या है, बताइए। तो चलिए देखते हैं उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। Option number C black box इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑरेंज कलर का ये बॉक्स होता है और इसमें उड़ान से संबंधित सारी जानकारियां सेव होती रहती हैं। जब भी कोई भी एरोप्लेन या कोई भी हवाई जहाज डिस्ट्रॉय होता है या किसी भी दुर्घटना का शिकार होता है तो ये ब्लैक बॉक्स के थ्रू जानकारियों को चेक करके पता लगाया जा सकता है कि क्या दिक्कत हुई होगी जिससे दुर्घटना हुई है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ान अभिलेखी तकनीक का नाम क्या है? ब्लैक बॉक्स नाम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। प्रदूषण नियंत्रण कार्यक्रम का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस अपशिष्ट को नदियों में विसर्जन को कम करना है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर ए ऑक्सीजन ह्रासक। ऑक्सीजन ह्रासक का मतलब होता है कि जिन भी केमिकल्स के थ्रू नदियों में घुली ऑक्सीजन जो है कम होती है, उनको नदियों में मिलने से रोकना, क्योंकि नदियों में अगर ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई तो नदियां बहुत ही अधिक प्रदूषित हो जाएंगी, जलीय जीव संकट में हो जाएंगे और नदियों के अंदर काई और अन्य प्रकार की वनस्पतियां उगेंगी जो नदियों को पूरी तरीके से नुकसान पहुंचाती हैं। तो उन सभी केमिकल्स को नदियों में मिलने से रोकना जो ऑक्सीजन को नष्ट करते हैं, ये सभी जो है अपशिष्ट नदियों में विसर्जन करने को कम करने है, जो है प्रदूषण नियंत्रण कार्यक्रम का उद्देश्य इन सभी को कम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। भारत के ऐसे प्रथम राष्ट्रपति कौन थे जिन्होंने अपनी भारतीय वायुसेना के सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट में 30 मिनट की उड़ान भरी थी? बताइए कौन थे वो? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो भारत के ऐसे पहले राष्ट्रपति थे एपीजे अब्दुल कलाम। तो वायुसेना का जो सुखोई एयरक्राफ्ट था, इनमें इन्होंने स्वयं 30 मिनट उड़ान भरी थी। अब्दुल कलाम जी सबसे पहले जो थे एयर एयरफोर्स में भर्ती होना चाहते थे, लेकिन धीरे-धीरे जो है उनकी पढ़ाई के नॉलेज के अकॉर्डिंग वो साइंटिस्ट बने और तरक्की करते करते एक दिन तीनों सेना के प्रमुख बने। लेकिन उनकी जो जीवन कथा है अगर आप उसको पढ़ेंगे तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि वो शुरुआत में जो थे एयरफोर्स पायलट बनना चाहते थे, तो ये उनका एक सपना था जो उन्होंने पूरा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से वह कौन सा अम्ल है जो मूलतः कार्बनिक नहीं होता है? कार्बनिक नहीं होता है का मतलब उसमें कार्बन की कोई भी मात्रा नहीं होती है, कार्बन से कोई रिलेट नहीं होता है उसका। तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर बी सल्फ्यूरिक अम्ल जो होता है कार्बनिक अम्ल की कैटेगरी में नहीं आता है। सल्फ्यूरिक अम्ल जो होता है कार्बनिक अम्ल की कैटेगरी में नहीं आता है। ऑप्शन नंबर निम्नलिखित में से सल्फ्यूरिक अम्ल है जो मूलतः कार्बनिक नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। आधुनिक पनडुब्बियों में निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन प्रयोग किया जाता है? बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो आधुनिक पनडुब्बियां हैं उनमें नाभिकीय ईंधन प्रयोग करते हैं। नाभिकीय ईंधन के थ्रू उसमें ऊर्जा उत्पन्न करके पनडुब्बियों को चलाया जाता है और स्टार्टिंग में जो पनडुब्बियां होती थी उनमें डीजल का प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। हीलियम से भरा गुब्बारा वायु में उड़ने लगता है, कारण क्या है बताइए।
तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? हीलियम से भरा गुब्बारा वायु में उड़ने लगता है वायु के घनत्व को कम होने के कारण। हीलियम का घनत्व वायु से कम होता है, इसीलिए हीलियम से भरा गुब्बारा वायु में उड़ने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। 21वीं जोड़ी के गुणसूत्रों के लिए ट्राइसोमिक व्यक्ति होता है, कैसा होता है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो option number B Down syndrome से पीड़ित होता है। गुणसूत्रों की संख्या में चेंजेस होने के कारण डाउन सिंड्रोम नाम की बीमारी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। गैल्वेनाइजेशन में लोहा बनाने के लिए लोहे पर किसका लेप किया जाता है बताइए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए जिंक का। जिंक जो है गैल्वेनाइजिंग में प्रयोग किया जाता है लोहे पर परत चढ़ाने के लिए, जिस क्रिया को कहते हैं गैल्वेनाइजेशन, हिंदी में कहते हैं यशदीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। टर्नर सिंड्रोम का कारण क्या है बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो टर्नर सिंड्रोम लिंग सूत्र एन्यूप्लॉइडी, लिंग सूत्र में जो है बदलाव आ जाने के कारण टर्नर सिंड्रोम हो जाता है। ये एक प्रकार की बीमारी है जिसमें लिंग सूत्र जो होते हैं, लिंग के गुणसूत्र जो होते हैं वो चेंजेस हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। किस जीव में प्रदर्शित लक्षणों को कह, किसी जीव में प्रदर्शित लक्षणों को कहते हैं बताइए। कोई जीव जिन लक्षणों को प्रदर्शित करता है उन लक्षणों के अकॉर्डिंग उस जीव को क्या कहेंगे बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो उनको कहते हैं फीनोटाइप। किसी जीव में प्रदर्शित लक्षणों को फीनोटाइप लक्षण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। लिंग संलग्न वंशागति के खोजकर्ता कौन है, कौन से वैज्ञानिक है जिन्होंने इसके बारे में बताया बताइए। राइट आंसर क्या है, चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो लिंग संलग्न वंशागति के खोजकर्ता मॉर्गन है। कौन है? मॉर्गन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। यदि आप स्थिर वायु में धूल कणों को देखने के लिए एक सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करें तो वे आपको हर समय इधर-उधर चलते दिखाई देंगे। इस परिघटना को क्या कहते हैं बताइए। चलिए देखते हैं राइट आंसर। तो इस परिघटना को कहते हैं ब्राउनी प्रभाव। इस घटना को क्या कहते हैं? ब्राउनी प्रभाव कहते हैं। और सूरज की जो रोशनी है इसी के माध्यम से वातावरण में फैलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। बहुगुण एलीलवाद किस लक्षण की अनुवांशिकी का नियंत्रण करता है बताइए।
चलिए देखते हैं। तो बहुगुण एलीलवाद रुधिर वर्ग के लक्षणों की अनुवांशिकी का नियंत्रण करता है। जो ब्लड ग्रुप होते हैं उनकी अनुवांशिकी का नियंत्रण करता है बहुगुण एलीलवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसका मात्रक होता है? चलिए देखते हैं राइट आंसर क्या है। तो प्रकाश वर्ष जो है खगोलीय दूरी का मात्रक होता है। दोस्तों अपना स्कोर जरूर शेयर करिएगा, किसने कितना स्कोर गेन किया। बहुगुण एलीलवाद जो है रुधिर वर्ग ब्लड ग्रुप का अनुवांशिकी का नियंत्रण करता है। अपना स्कोर जरूर शेयर करिएगा, किसने कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हम सबके स्कोर देखते हैं और स्कोर पर आपके लिए पता चलेगा कि हाँ कितनी तैयारी किसकी है। क्रोमोसोम के परिभाषिकी शब्द के प्रथम उपयोगकर्ता कौन थे? सबसे पहले क्रोमोसोम वर्ड किसने यूज किया था बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए वॉल्डेयर ने सबसे पहले क्रोमोसोम शब्द यूज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। लिंग लक्षण जिनके जीन्स एक्स गुणसूत्रों पर होते हैं वो क्या कहलाते हैं बताइए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? उनको कहते हैं लिंग संलग्न। वे लक्षण जिनके जीन्स एक्स गुणसूत्रों पर होते हैं वे लिंग संलग्न कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। एलील्स का पृथक्करण का किस प्रक्रिया से होता है बताइए। तो एलील्स का पृथक्करण अर्धसूत्रण के थ्रू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। ऊन तंतु का विकल्प क्या है बताइए। ऊन का विकल्प पूछा गया, अगर ऊन ना मिले तो किस चीज से आप जो है काम कर सकते हैं ऊन का। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी नायलॉन इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऊन का विकल्प है नायलॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। एंटी सीरम एक सीरम होता है जिसमें क्या उपस्थित होता है बताइए। चलिए देखते हैं। तो एंटी सीरम में एंटीबॉडीज उपस्थित, उपस्थित होती हैं। जो एंटीबॉडीज होती हैं शरीर में वो एंटी सीरम में उपस्थित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यह स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। फिनाइल कीटोनूरिया नामक रोग किससे होता है बताइए। चलिए देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए ऊतकों में फिनाइल एलिनिन बढ़ जाती है उसके कारण फिनाइल कीटोनूरिया नामक रोग होता है। ये क्वेश्चन जो है नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है, शायद आपको याद करने में भी लगे तो इसको एक दो बार लिख कर याद कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। मसाला मॉर्टर एक मिश्रण होता है जल, बालू और किसका, जो ब्लास्ट के लिए यूज करते हैं मॉर्टर जो रहता है मसाला, ये किसका एक कहें तो मिश्रण होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बुझे हुए चूने का। मॉर्टर जो है एक मिश्रण होता है जल, बालू और बुझे हुए चूने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए क्लोरीन गैस का प्रयोग करते हैं। और दोस्तों ये रहा आपका सरप्राइज क्वेश्चन। 30 क्वेश्चन में से आपने अभी तक कितना स्कोर किया और इस सरप्राइज क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वायरस नामक रोगाणु से फैलने वाला रोग कौन सा है? साथ साथ दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों और अपने ग्रुप्स पर वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। हमारे चैनल पर लाइव क्लासेस भी होती हैं, आप उनको भी अटेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए, आप अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।